हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे फ्रेंट्स मैं भी अच्छी हूँ एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आई हूँ फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे ही विसकस के बारे में जिसकों की गुलहर बोला जाता है हिंदी में और यह सारे हैं कि कलरस भी सुंदर सुंदर होते हैं मेरे पास जो बहुत सारे ही बिसकस हैं फ्लावरिंग होरी है और नही ने पत्य पी आ एं गयं बन रही है और बात करहांगे कि की बैस करते इस भी बाने इंlier हमsk दो आःए की शयर ऐन पे जो मैं अपने प्लाइं आपनाट करती देखे कुछ प्लांट के हैं सिकुड़े हुए हैं पत्तियां नहीं नहीं आ रही हैं पर सिकुड़ जा रही हैं तो इन सब के लिए हमें क्या करना चाहिए और कलियां बन रही हैं और गिर जा रही हैं देखे इस तरह से कलियां बन रही हैं पर गिर जा रही हैं बहुत जादा तो एक बार उसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है, देखिए, फ्लावरिंग भी कर रहे हैं, पर फिर भी बिमारियां लगना शुरू हो गई हैं, तो उसके लिए मैंने क्या किया है, देखिए, मेरे पास बहुत सारे प्लांट हैं, विसकस के, और जमीन में लगे ह हैं, डवल पिटल, सिंगल पिटल बहुत सारे हैं, इस प्लांट को आप बहुत इजी ली अपने घर में ग्रो कर सकते हैं, बहुत इजी ग्रोईंग है, हार्ट फिटर भी नहीं होता है, और कटिंग से ग्रोई होने वाला बहुत इजी ली प्लांट है, जो की कटिंग से ग् और यह टाइम जो है अक्टूबर का महिना और सितंबर लास में जो है वह आप कटिंग ग्रो करेंगे तो बहुत जल्दी 100% आपकी जो कटिंग है वह ग्रो हो जाएगी यह जो कॉमन फ्लावर है ही विसकस का यही बहुत ज्यादा चलता है जब बिंटर ज्यादा होती है उस ट अक्टूबर का इस टाइम पर अगर आप कटिंग ग्रो करते हैं तो आपको एक हपते के अंदर बहुत अच्छा रिजल्ड मिल जाएगा देखिए मैंने भी वही ट्राइग किया था बरसात में जो लगाई थी कटिंग वह अधिक बारिश होने के खराण खराब हो गई तो मैंने यह कटिंग लगाई है और एक हपते से भी कम कर टाइम में देखे नए ने सूट्स आ गये हैं तो आप भी ट्राइ कीजिए कहीं पर भी डाल दीजिए जिस गमले में थोड़ी जगे है वहां डाल दीजिए मैंने भी यही किया है बहुत सारी कटिंग लगाई हैं मेरे पॉट में लगा रहे हैं तो उसके लिए मिट्टी आपको वेल्डेन मनानी पड़ेगी जिसमें की आप पॉटिंग मिक्स मतब नॉर्मल सोयल के साथ में आपको सेंड भी मिक्स करनी पड़ेगी तो इस तरह से जो नीचे लगे हुए प्लांट होते हैं विसकस की उनकी जो होती है उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है तो उसके लिए हमें प्रोनिंग करनी होती है विंटर जो है इसका डॉरमेंसी का टाइम माना जाता है ज्यादा विंटर हो जाती है तो उस टाइम पे जैसे जन्वरी में आप इसकी प्रोनिंग कर सकते हैं हार्ट प्रोनिं तो उस टाइम पर आप इसकी प्रोनिंग कर सकते हैं बहुत इजिली इसके लिए क्या खाद देनी है देखिए बरसात का टाइम निकल चुका है और यह दो-तीन महने अभी फ्लावरिंग करेगा तो इसको है भी फिटर हमें खाद देनी है इस टाइम पर क्योंकि बरसात में इस तो आज मैंने इसको बरसात के बाद पहली बार खाद दे रही हूँ तो लिक्विट फर्टिलाजर देनी की सोची है तो मैं वही आपके साँ शेयर कर रही हूँ कि मैंने क्या किया है और स्प्रे के लिए भी मैंने देखिए फिटकिरी का यूज किया है फिटकिरी का स्प्र लिकवीट फर्टिलाजर के साथ इसको mix करण fix Alright 이제 this way लिकवीटषो फिट्क्री होती है एकवेक हीं तो हमारे ब्लान् पर भी वे सब्छाटी तो आप Peter यह करते हैं फित्क्री गोलिएशत दो घंड थीन घंड उस हिसाब से आप पानी बनाईए और उसकी जो मातर है उसको बढ़ा दीजिए डबल और तिवल कर सकते हैं तो उस तरह से आप यूज कीजिए और देखिए काव डंग के जो उपले होते हैं उसका लिक्विट फर्टिलाजर और ओनियन पील और जो बनाना पील है जो की बहु कि मेरे इस तरह से मिलीवग और चिट्टियां लगी थी तो मैंने जो फिट्किरी का पानी अपनी स्प्रे बोटल में भरा और उन पर यूज किया तो मुझे काफी अच्छा रिजल्ट मिला है आप भी मातरा सही रखिए और जो फिट्किरी का पानी है उसका स्प्रे दो तीन बार तो आपको बहुत ज़्यादा रहत मिलेगी देखिए मिलीवग से और चिट्टियों से तो मैंने भी वही किया है इस तरह से मैंने स्प्रे भी कर दिया है फिट्किरी के पानी का और जो मैंने आज लिकुट फर्टिलाजर बनाया वह तो प्लांट के लिए और अगर नॉर्मल हम खाट डालते हैं सूखी खाट तो वह जल्दी असर नहीं करेगी इस तरह से मैंने जो ओनियन पील और बनाना पील का जो बना के रखता चौबीस घंडे पहले भीगा दिया था तो उसको चान लिया है और सभी चीजे में इसमें मिक्स कर दूंगी जो क यह जो प्लांट अगर जो बना दिया है तो इस तरह से मैंने जो पानी की मात्रा ती उसको इतना बढ़ा दिया है तो आप भी डालुट कर के डालिए वैसे तो कोई खराब नहीं है लेकिन डालुट करना जरूरी है क्योंकि सभी प्लांट को थोड़ी थोड़ी मात्रा मिल जाएगी इस तरह से थोड़ा सा मैंने गुड़ाई कर ली है अपने प्लांट की पहले इसकी जड़ों को भी थोड़ा राहत मिलते गुड़ाई करने से उसके बाद में जो अपना लिकुड फटिलाजर बनाया है वह डाल दूंगी तो आप भी इस तरह से यूज करिए फ्र